आप मक्खी बनेंगे या मधुमक्खी? मन को नकारात्मक सोच घेरने लगे तो स्वयं से पूछिए, मैं मक्खी बनना चाहता हूँ या मधुमक्खी? मक्खी गंदगी पर बैठती है, जबकि मधुमक्खी सिर्फ़ फूलों पर बैठती है, मधु संचित करती है। हम किन विचारों पर ध्यान केंद्रित करना चाहते हैं? हर बात, स्थान, घटना, व्यक्ति में क्या बुराई है उस पर, या फिर हर परिस्थिति में क्या अच्छा हो सकता है, हर घटना में क्या संभावना छुपी हो सकती है, हर व्यक्ति की क्या खूबी है उस पर। स्वयं के बारे में अक्सर हम ओवर थिंकिंग करने लगते हैं। मैं आज सुबह जल्दी नहीं उठ पाई, इसलिए मैं अच्छी बहू बेटी नहीं हूँ। पिता का चश्मा लाना भूल गया तो अच्छा बेटा नहीं हूँ। पति को ऑफिस के लिए खाना नहीं दे पाई तो अच्छी पत्नी नहीं। बच्चों को पढ़ाने का समय नहीं दे पाई तो अच्छी माँ नहीं हूँ। किसी विषय में नंबर कम आ गए तो मैं अच्छा विद्यार्थी नहीं हूँ। अब मैं क्या करूँगा, किसको मुँह दिखाऊँगा? मेरे माता पिता शिक्षक मुझसे निराश हो जाएँगे, मुझे नौकरी नहीं मिलेगी, मेरी शादी नहीं होगी, मैं जीवन में कुछ नहीं कर पाऊँगा। सोचते सोचते कहाँ तक आ गए, यहाँ तक कि मामूली बात से शुरू हुई यह सोच कई बार अच्छे भले मनुष्य को स्वयं का अंत करने जैसे घातक विचार तक पहुँचा देती है। ऐसे विचारों से निजात पाने के लिए स्वयं को अपनी शक्तियों और खामियों के साथ पूरी तरह अपनाएँ, स्वीकारें, अपने गुणों को पहचानें, उनकी एक सूची बनाएँ, अपनी कमियों पर काम करें, खुद पर ज़रूरत से ज़्यादा अपेक्षाओं का बोझ न डालें। याद रखें कि हम सब इंसान हैं और इंसान होने के नाते हम सब में कमियां होना स्वाभाविक ही है। इसी तरह दूसरों को भी गलती करने और उन्हें सुधारने का मौका दें। जीवन क्षणभंगुर है, पल पल बदलता जाता है। वर्तमान के पलों में जीने का प्रयास करें। विचारों के जाल भूत और भविष्य के गलियारों में बुने जाते हैं। अपने मन को वर्तमान में ज़्यादा से ज़्यादा स्थिर रखने की कोशिश करें। Thank you.